नमस्कार स्वागत है आप सभी का जेज़ें नीउस में और मैं हूँ आपके साथ वैशाली हल्दवानी 17 माई 2028 थोरेसिक और फेफडों से जुड़ी आलाग अलाग विमाजों के उपलब्द इलाज और रोबोटिक लंग सर्जरी जैसी एम जानकायों को लोगों तक पहुचाने के उद्देश से मैक्स अस्पताल वैशाली ने आज यहां एक जन जागरुपता सत्र आयुजित किया मैक्स सूपर स्पैसलिटी अस्पताल वैशाली पर्शी में यूपी और दिल्ली एंजियार का एक लीडिंग अस्पताल है मैक्स अस्पताल वैशाली में थुरासक विभाग एड तो रोबोटिक सर्जरी के डायक्टर डॉक्टर प्रमोज जिंदर ने इस कालिक्रम में मौजूद रहे उनके साथ हलवानी के वो चार मरीज भी रहे जिनका मैक्स वैशाली में इलाश किया गया 32 वर्ष ये लडित मोहन, 33 वर्ष ये अजेर पताव, 41 वर्ष ये छतरपाल और 62 वर्ष ये दर्शन सिंग उपस्तित रहे इन 4 सक्सेस स्टोरी को शेर करते हुए डॉक्टर प्रमोज जिंदर ने मेडिकल शेतर में हुई तरक्की पर भी अपनी बात रखी उन्होंने बताया, पिछले कुछ सालों थुरैसिक सरजरी में रोबोटिक तक्निके काफी बड़ी हैं चेस्ट और पल्बनरी सिस्टम में समस्य वाले मरीजों के लिए इंट्रो ऑपरेटिव और पोस्ट ऑपरेटिव बहतर रिजल्ट आए हैं पहले जो ओपन सरजरी की जाती थी उनकी तुल्ला में ठुरैसिक रोबोटिक सरजरी मुश्किल से मुश्किल केस में भी मरीजों को सुरक्षित और बहतर परिणाम दे रही है कॉस्ट तो होती है लेकिन अगर आप यह देखें कि उनकी जो आराम मिलता है पेशिंट को आफ्टर सर्जरी वो बहुत जादे होता है जहां तक बात रही कि क्या और हमारे पास ऑप्षन है तो इसके बहुत सारे सेंटर्स नहीं हैं सर्जरी के इसलिए मैक्स सुपर स्पेशलिटी होस्पिल वशाली में हमारा एक पूरा का पूरा डेपार्टमेंट है और यह बड़ा डेपार्टमेंट है जो कि आपको नौथ इ कि यहां पर आने का हमारा मकसद यह है कि कमाउ रीजन और इसके आज-पास के जो रीजन है इसमें टिवर्कलोसिस और टिवर्कलोसिस के कारेंट जो कॉम्प्लिकेशंस वाली जो प्राब्लम्स हैं वो काफी जादे है और ऐसे में पेशिंट्स को अगर यहीं पे पहला परा जाके तुरंट सर्जरी कराना बिना विदाउट सींग यो डॉक्टर बिना डॉक्टर को देखे मिले भी एक अपने आप में लगबग एक हफते से खासी थी तो जब खासी थीक नहीं हुई और हमें लग रहा था कि बेटी को नीमोनिया हो गया जो हमें डॉक्टर में बताया जब हल्दवानी आये तो पता चला कि वो नीमोनिया नहों के बेटी को हमारे कोई और दिक्कत है जिसको मेडिकल लेंग्विज में डाइफरमेटिक हार्णिया बताया था और हमें सजेच किया था कि मैक्स ऑस्पिटल वैसाली में है दॉक्टर प्रमोजिंदल उनकी अगले दिन डाइगनाउस और सारे टेस्ट के बाद उसकी सरजरी हो गई थी और मेरा लगभग चार लाग साततर हजार रोपे का बिल आया था सरजरी के बाद वहां पे मैक्स हॉस्पिटल में और ठोड़ा बहुत जो पहले हमने करा था तो लगभग तो टोटली पांच ला अभी उस पैसे की वैली उतनी नहीं है जितनी मुझे लगभा कि मेरी बीटी स्वस्थ हुई है और अपनी पूरी एफिसेंसी के साथ सारे काम कर दिये और मेरी बीटी का नाम अपूद हुआ है ये खबर तयार की है हमाय सामवाद दाता अधीबग अधिकारी ने तो अभी के लिए इस खबर में इतना ही बागे की तमाम खबरों के लिए आप बने रहे जे जे नेवस के साथ धन्यवाद जल्दी जाओ उसको डिट करो